एक नौटिस हमें मिला है हिमाचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमिशन की तरफ से और नौटिस किसके रिगार्डिंग है HRTC Conductor Examinations डेट क्या है 25 अक्टूबर का और इसमें आपके क्या डाउट्स है कि पेपर वन होगा या पेपर टू होगा OMR sheet के ओपर पेपर होगा या फिर आपका computer पेपर होगा और जो third सबसे ज़्यादा हमसे questions पूछा गया है वो है आपका कि merit list किस हिसाब से बनेगी selections process क्या रहने वाला है आपको पता है कि जब भी इस तरह की news हम discuss करते हैं बिल्कुल officially ही आपके सामने में लेकर आता हूँ से पहले आपको मैं एक चीज़ आपर clear करता हूँ कि HRTC conductor के लिए 40 days का special course चल रहा है ठीक है यह सब कुछ आपको मिल जाएगा जो भी syllabus में mention किया हुआ है ठीक है और इतना ही नहीं आपको math का video course कि हम provide करवा रहे हैं English का भी करवा रहे हैं Hindi का भी करवा रहे हैं English और Hindi एक ऐसी चीज़ है जिसमें आप अच्छे marks gain कर सकते हैं ठीक है अगर आपको tips और tricks पता है तो easily आपका निकल जाएगा कोई दिक्ट कोई परेशानी नहीं ठीक है और बाकी इनके ओपर जितना भी MCQs रहेगा वो सब कुछ हम आपको provide करवा रहे हैं चाहे हो आपका हिमाचल प्रदेश है या फिर करंटाफेज है ठीक है हर एक चीज़ आपको हम provide करवा रहे हैं ठीक है और 15 मिनिट में यह सारा course सभी students को मिल रहा है ठीक है और इसक कर देना 499 की जो fees है ठीक है मुझे मालूम है आप effort कर सकते हैं ठीक है लेकिन फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत कोई पर परिशानी आती है तो simply यहाँ पर WhatsApp कर देना ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है अब हम यहाँ पर बात करेंगे syllabus की लेकिन उससे पहले यहाँ पर एक number read करो यहाँ पर एक चीज लिखी हुए कि one written object type paper of two hours duration consisting of hundred questions ठीक है 100 questions रहने वाले है समय आपको दो घंटे का मिलेगा ठीक है मतलब 120 minute में आपको 100 questions करने है ठीक है और OMR sheet के उपर यहाँ का paper होगा ठीक है syllabus यहाँ पर इन्होंने mention किया हुआ है ठीक है यह बार बार में आपको नहीं बताऊंगो कि last video में आपको में सारी चीज यहाँ पर clear कर चुका हूँ इसके regarding अगर कहीं पर problem आ रही है तो simply आप WhatsApp कर लिजिए अब भी हम यहाँ पर बात करेंगे selections की देखिए simple सी चीज़ यहाँ पर इन्होंने लिखी हो यह the final selections will be made on the basis of the combined merit drawn on the basis of marks obtained in the written object type test followed जो भी आपका test यहाँ पर लिए जा रहा है ठीक है 100 questions का जितने भी आप marks gain करते हैं ठीक है उसके हिसाब से ही आपकी merit list बनने वाली है तो यहाँ पर एक चीज़ याद रखना कि आपको paper तो बहुत अच्छा करना ही पड़ेगा ठीक है क्यो या फिर second paper होगा ठीक है वो सब खत्म हो जुगा है ठीक है conductor की especially में यहाँ पर बोलो एक ही paper होगा 100 questions आएंगे और यह सारा का सला सारा इन्होंने इस labels जो मैंशन कर दिये कि भाई देखिए हम आपसे यह सारी चीज़ें पूछने वाले हैं अब यहाँ पर maths बहुत सारे students का week अजिक होता है ठीक है तो अगर आप maths को अभी करना चाहते है ठीक है तो course join कर लेना भी भी time है ठीक है otherwise इसको अगर आप skip भी करते हैं मतलब आपको एक चीज़ यहाँ पर clear करना हूँ ठीक है तो अभी clear नहीं है कि कितने questions यह HPPSE डालने वाला है maths कि कितने questions डालने वाला है क्योंकि आपको पता है कि Conductor का exam है, Maths थोड़ा वो तो आपको आना चाहिए, क्योंकि आपको वही हिसाब किताब में तो आपका भी चिद्धी सिंपोल सिवाद है कि आपका strong होना चाहिए, ठीक है? और एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर clear करता हूँ, Document Verifications of the Shortlisted Candidates, ठीक है? मतलब जो आपका paper हुआ, 100 questions का जो आपका paper हुआ, ठीक है? माल लीजिए कि किसी 91 नमबर आगे, 80 नमबर आगे, 85 नमबर आगे, ठीक है? किसी कि 70 नमबर आगे, 72 नमबर आगे, 70 आगे, ठीक है? उसके हिसाब से merit list बनेगी, ठीक है? उसके बाद shortlist किये ज ठीक है? माल लीजिए कि अगर किसी ने plus two नहीं की है, ठीक है? तो document तो verify करने ही पड़ेंगे नो, ठीक है? तो यह सारी चीज़े हैं, ठीक है? अगर कहीं पर problem आ रही है, कहीं पर कोई भी दिक्कत आ रही है, ठीक है? आपको पता है, यहाँ पर आप WhatsApp कर सकते हैं, ठीक है? औ कि भी कोई भी doubts, questions, queries अगर आपकी हैं, ठीक है, simply WhatsApp करेंगे, धन्यवाद.